कि यूबियसी मेंस एंसर रेटिंग प्रेक्टिस स्रीज में आप सभी का स्वागत है आज हम देखने वाले हैं हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर को मिला कर ठीक है इसके पहले हमने दो दिन में जो है जोग और फी और इंवार्मेंट एकोलोजी के करेंट बेस कुश्चन दे ने सब्सक्राइब है पहली क्लास में दूसरी क्लास में हमने यह इंफ़रमेशन दे दी कितने कुश्चन आते हैं ठीक है आपको क्या-क्या ध्यान रखने की ज़रुत है जैसे आपको टाइम मैंनेजमेंट हुआ ठीक है और प्रैक्टिस जारी रखनी है ठीक है और बेसिक जो ट्रेजेशनल बुक्स है उसके अलाव भी न्यूस पेपर वगरा से भी आपको जानकारी आपको लेती रहने हैं ठीक है तो यह सब चीज़े आपको दियान रखनी है चलिए आज के पहले कुश्चन के सुरुआत करें तो इसमें हिस्ट्री का इसमें पूचा है और दोगे पहले आपको इसमें संचिप्त रूप में इंडेस्ट्रिल रिवलूशन या फ्री और दोगे क्रांद के बारे में इंट्रोडक्शन दे देना है दूसरे परेग्राफ में आपको लिखना है इसका जो प्रभाव है समाज और अर्थ बिवस्था पर किस प्रकाव पड़ा है इसकी चर्चा कर लेनी है इसके बाद इसमें निसकर्स लिखना है ठीक है तो चलिए एंसर की सुरुआज करते हैं इसमें देखिए हमने किस प्रकार एंसर लिखना लिखा है आप भी कुछ अलग तरीके से लिख सकते हैं इसको ठीक है जैसे इंट्रोडक्शन में हमने लिख बहार करने के तरीके एक सिकन्द तरीके में महात्पूर बदलावाद देखा गया था इस क्रांथ से दोन च्छेत्रों की अर्थ व्यवस्ता में परवर्टन होने के साथ साथ नए तकनिके नए समाजी क्वर्गों और जीवन के नए तरीकों का उद्य हुआ था अब इसके मु इस क्रांथ से क्रिसी परिवाहन संचार और वी निर्माड के छेत्र में बदलावाए थे समाज और अर्थ बेवस्तार पर और दोगे क्रांथ का प्रमूख प्रभाव पढ़ा जो निम लिखी थे सबसे पहला प्रभाव जो इंडस्ट्रियल रिवलूशन का पढ़ा था फै वर्भाव ने कारखानों में काम करने के लिए ग्रामिड चेत्रों से सहरी चेत्रों में जाना शुरू किया था ठीक है इसमें एक सब पैरगाफ चेंज करकर इसमें ये भी लिख सकते हैं कि इस पढ़ानी में वस्तुओं के उत्पादन के तरीके मातपुर्ड बदलावाया ठीक है क्योंकि मसीनों ने मानोस्रम का अस्थान लिया इससे दच्चता और पदक्ता में व्रिद्ध होई जिसके परढ़ाम सुरूप अर्थवेवस्ता का विकास हुआ था ठीक है नेक्स्ट में क्या रिखेंगे एक तो हमने इंड़स्ट्रियल में इंड़स्ट्रिय चेत करके लिखेंगे कारखानों के मालिक और पूजी पत एक नए अभिजात वर्ग के रूप में उबरें जबकि मजदूर वर्ग के रूप में भी एक नए वर्ग का उदय हुआ था ठीक है फिर इसको पॉइंट परग्राफ चेंद करके मिली सकते हैं इससे ऐसी समाजी कार्थ और वैस्वी कड देखने को मिला यानि और दोगी क्रांच से यूरोप उतरी अमेरिका में ब्यापार व्रिद्ध होने के साथ सथ वैस्वी कड को प्रोसान मिला भाब के इंजन और एलमार्ग यसी नई तकनिकों से वस्तुआं और लोग लंबी दूरी तक गमन करना यानी आना जाना असान हुआ फिर इसमें पॉइंट चेंज करके लिख सकते हैं कि इससे विभीन शेत्रों के ब्यापार में ब्रिद्ध हो एकसासत अंतराश्टी ब्यापार में भी ब्रिद्ध मिली ठीक है नेक्स्ट जो प्रगत हुई इंडस्ट्रियर लिविशन से उसमें टेक तकनीक में कुछ एक्जामपल जैसे पावरलू में स्टीम इंजन इन सब का एक्जामपल दे देंगे इससे क्या हुआ था तकनीक इन प्रगत्स्यत इसको भी लिखेंगे इससे दचता और उपाद्ता में ब्रिद होने के साथ अर्थ बेवस्ता का विकास हुआ इसके बाद परणरी प्रभाव के चर्चा कर लेंगे परणरी प्रभाव की बाद करेंथ ओद रिजे अकृँरां से यूरोप और उत्री अमेरिका के चेट मेन परमातुर पढ़ता यानि इस दोरान कार खानों सहरी छेत्रों में विकास कार्ड प्रदूशर्ड परेवर रिच्षड में बृद्ध हुई थी इन चेत्रों में रहने वाले लोगों पर इसके दिरकालिक प्रड़ाम हुए इसके अलावा ओद्योगे क्रांथ से जो है संपत्त में बृद्ध हुई थी ठीक है इसको भी एक एंडिंग बना कर लिख सकते हैं कि अध्योगे क्रांथ से संपत्त की मात्राम बृद्ध होने से मध्यम वर्का उद्य हुआ था फिर सहरी कर्ड में बदला हुआ था उद्योगे के बिकास होने के साथ अधिक स्रम किया आवसकता हुई जिसके कार्ड लोग ग्रामेड छेतर सहरी छेतर को प्रवासित हुए इस क्रम में सहरी कर्ड में बत्पुट बदलावाया इस प्रवसन के कार्ड सहरों में भेड़ भार रहने और दैनी इस्थित उत्पन होने के साथ स्वास समधी मानकों में गिरावट आई ठीक है तो इस प्रकार हम इसका एंसर लिख सकते हैं ठीक है और देगी रिवलेशन से जो भी प्रवाव पड़ा जो आप आप अबसर्व कर रहे हैं अपने आसपास वही चीज़े इसमें लिख देनी है अब ये लाइन टो लाइन अपने अपने टेडिशनल बुक में मिलेगी नहीं इसमें बहुत सारी बुक को जो है कंबाइंड करके आप या फिर नीउस को निज़े कर आप लिख सकते हैं निसकर्स में बात करें निसकर्स के क्या लिख सकते हैं इंग्सकर्स में लिख सकते हैं और दे करांध ब्यापक परवर्थनों की यवत्ति जिसका यूरोप उत्त्री अमेरिका के समाज अर्थ बेवस्ता पर काफी प्रभाव पड़ा ठीक है वस्तूओं के उत्पादन वस्तूओं के उत्पादन तरीकों परवर्थना आए ने समाज इक वर्गों के ब्यापार वैस्तिकर्म व्रिध्य तकनीकी प्रगत एंपरेवर्डी छड़ के रूप में इसके बिभिन प्रभाव देखे गए इसके अलावा लिख सकते हैं और तब्युस्ता पर कई सकरात्मक प्रभाव होने के सास्थ और दोगिक रांध में समाज इसका एंसर लिख सकते हैं इसको आप चेंज कर सकते हैं आप क्योंकि कोई एंसर परफेक्ट नहीं होता ठीक है दूसरे कुश्चन की बात करें हिस्ट्री से ये इसने पूछा गया है भारती सतना संग्राम में महत्मा गांधी की योगदान को बताते हुए चर्चा कीजिए उनकी विचार धाराओं और रणनीतियों ने भारत की सतना संग्राम को किस पकार आकार दिया अब इस कुश्चन को कैसे आप टैकल कर सकते हैं इसकी बात करें तो इसमें जो है इसमें आपका दृष्ट कोड क्या होना चाहिए तो सबसे पहरे से पूछा है भारती सतना संग संग्राम में महात्मा गाधी की भूम क्या का आप इंटोड़क्स यहां से आप कुश्चन की एंसर लिखने के सुरुआत कर सकते हैं इसके बाद सेकंड पैराग्राफ में आप लिख सकते हैं उनकी विचार धाराओं ठीक है उनकी विचार धाराओं और डड़नीतियों ने भारत के सुतंता पर सुतंता संग्राम किस प्रकार आकार दिया ठीक सेकंड पैराग्राफ में इस लिख सकते हैं इसके बाद क्या लिख सकते हैं निसकर्स लिख सकते हैं ठीक है तो इंट्रोड़क्शन में देखिए हमने जो लिखा है इसमें लिखा है मात्मा गाधी ने ब मार्च ठीक है सईद कई सफल अभियानों का नित्युत किया था इसमें उन्हों ने उनके अनुवाईयों ने नमक उत्पादन पर ब्रिटिस एक अधिकार का विरोध करने के लिए अरब सागर तक मार्च किया था इस अभियान के पढ़ाम सरूप भारती नमक अधनियम को निर विचार देने वाली इनकी विचार धारा और निर्ण दिया तो इनकी विचार धारा क्या थी अहिंसा की बात की थी ठीक है अहिंसा के बात करेंगे तो उसमें गाधी के अहिंसा के दर्शन उनकी राजनितिक समाधिक मानताओं के मूल में था उनका मानना था कि हिंसा केवल अधिक हिंसा को जन्म देती है, अइंसक प्रतिरोज समाज में बदलाव लाने का एक अधिक प्रभावी तरीका है, ठीक है, गाधी ने अइंसक दिश्टकोड ने बिस भर में कई अनिनागर्कों के अधिकारों मुक्तियांदोलों को प्रभावीत किया, दूसरा उनकी विचार कानूनों, दमनकारी नेतियों, कुछ चुनवती, देने के लिए सबने अवग्या अंतोरन, हर्ताल, भहिसकार, अन्नाहिंसक साधनों का उप्योग किया जाना सामिल था, सत्याग्रा का उद्देश उत्पिरन करताओं के हर्दय को परवर्तित करना था, और बल और जबजस् जिसका उप्योग करके गाधी भारत में बिटिस सत्ता को चुनवती देने के लिए करते थे, उन्होंने भारतियों को बिटिस वस्तूओं, संस्ताओं, कानूनों का बहिसकार करने और करों का भुक्तान न करने, बिटिस द्वारा संचले चुनवां में भाग ना लेने का अ न्याइपुड कानूनों, वीनिमों को तोड़ना और उन कारियों को परड़ामों को स्विकार करना सामिल था, गाधी ने वर्स 1930 में नमक मार्च का नितित किया था, जिसमें उन्होंने हजारों अनुआईयों ने बिटिस नमक कानूनों के आवहलना के करम में अपना नमक ब इसके लावाब इसमें निसकर्स की बात करते हैं, भारती सतंता संग्राम में मातमा गाधी का योगदान अतुन्ली था, अइंसा सवने अवग्या के उनके दरशन असायोग, सवने अवग्या के उनकी रणी, उनके नेतित्युत्युने भारती जनता को एक्जूट करने, अगर आपको और कोई तरीका मालूम है तो आप अलग तरीके से भी इसको लिख सकते हैं तीसरे कुश्चन की बात करें तो यह आर्ट इन कल्चर से इसमें पूछा है अब इस प्रसन को अगर हम तोड़े इसमें क्या-क्या आप कौन-कौन से पैराग्राफ में क्या-क्या लिख सकते हैं इंट्रोडक्शन कहां से लुकर इंट्रोडक्शन में आप लिखेंगे द्रविड वास्तुकरा सेली के बारे में आप बताते हुए यहां से इंट्रोडक्शन की यानि क्विश्चन आइंसर की सुरुवात कर सकते हैं मुख के बाद में आप लिखेंगे द्रविड वास्तुकरा सैली की विश्यस्ताओं को बताते हुए इसमें चोल राजवन्स के युगदान का उलेक कर सकते हैं ठीक है इसके बाद निसकर्स लिख सकते हैं ठीक है तो इसमें इंट्रोडक्शन में हमने लिखा है द्रविड अकाल भी मेंसन कर दीजे क्योंकि फैक्शुल जानकारे भी कहीं कहीं जरूरी हो जाती है जो चोल राजवन जो नवी से तेरावी सतावजे तक दछ्षड भारत के काफी बड़े राज़ पर हिस्सासन किया था ने द्रविड मंदिर वास्तुकला सैली को आकार देने लोग वीक्री बनाने में मातकुल भूंगा निभायता है तो यहां से हम अपने इंट्रडक्शन लिख कर कूश्चन के शुरुआज कर सकते हैं इसके बाद हम क्या करेंगी मुख्य भाग में क्या लिख सकते हैं द्रवड मंदिर वास्तुकला सैली की विश्यस्ता है विवान मंड इनके बारे में थोड़ा थोड़ा हम लिख देंगे ठीक है यानि विमान की क्या विस्यस्ता है मंडप सिखर गोपुरम और गोस्टम की क्या विस्यस्ता है तो ये थोड़ा थोड़ा इसमें लिख देंगे आप यहां से जो है इसको दीख लीजे इसके बाद इसके नीचे बारे में पूछा है तो यहां पर देखिए इसका जो है टूडी डामेंशन चित्र बनाना है तो आपको जो है सिखर बना देना है ठीक है आपको सिखर बना देना है सिखर में कुछ इस तरीके से एक सेट तो आपको सिखर बना देना सुखर में देखिए इस तरह बना दे रहा है तो यह सिखर हो जाएगा ठीक है यह बीमान हो जाएगा इसके बीच में जो है गरगरी रहता है तो यहाँ पर गरगरी लिख दिएगा यहाँ पर सिखर ठीक है और यह हो जाएगा मंड़ तो यह ऐसे चित्र आप मना सकते हैं छोटा सा ठीक है अब इसमें द्रविड मंदिर वास्तुकला के आकार देने वाल चोल राजवन्स की भूमका के बारे में क्या लिखेंगे सबसे पहले चोल राजवन्स ने सरच्षर निर्माड हेडिंग डालेंगे चोल राजवन्स ने कई भब मंदिरों का सरच्षर देने के साथ इनके निर्माड मातपुर भूम का निभाय थी इस परकार राजवन्स ने द्रविड वास्तुकला के विकास और प्रसार में योग दूसरा उन्होंने क्या किया था दूसरा में आप हेंडिंग डालेंगे वस्तु वस्तु कला सहली में नवचार लाना यानि चोल राजवांस में वस्तु कला सहली में समधित कई नवचारों को अपनाया जो द्रविड मंदिर वस्तु कला की पहचार बन गे उन्होंने बड़ी मात्रा बड़ी और अधिक विस्ति संद्रतनाओं को सुरू करनके बिमान की अधारा के विस्तार किया था राज राज चोल प्रतम द्वारा निर्मित ब्रेदरस्वर मंदिर नो चोल राजवन्स की वास्तकला सहली की प्रतिवा का परचायक है एकास में करेनाई चटान से निर्मित इसका विशाल बिमान अपने समय की मातपूर निर्वे नर्मार उपलब्दियों में से एक है दूसरा जो है मूर्तिकला पर बल देना ठीक है चोल कला के महांसर रच्णक थे उन्होंने द्रवेड मंदिरों में जेटिल मूर्तियों और नकास्यों को प्रसार पर बल दिया उन्होंने अपने मंदिरों के बिभिन देविद देवताओं के पोगाड़ेक विस्सों के संबज़ें चित्रण को प्रसायत किया चोल मंद्रों संब्धिन मूर्थी ऐसे नट्राच से असाधार कलात्मक भक्ति का भाव प्रदरसन होता है तो इस परकार चोल राजवन्स की भूमक्या के बारे हम लिख सकते हैं इलाश लिखेंगे मंदिर प्रसासन और अनुश्टार के बर्म चोल राजवन्स ने एक सुववश्टित मंदिर प्रसासन प्रणाली की स्थापना की उन्होंने द्रवेड मंदिरों के जोड़ी अस्थापत और संस्कृत परमपरा को सनरश्ट करने मातपुड भूमकर निवाई थी तो इस पकार चोल राजवन्स की भूमक्या तीक है मंदिर निर्माड सहली या इन द्रवेड सहली की जो मंदिर विसेस्ता है उसको आपने दर्सा दिया अब निसकर्स में क्या लिखते हैं निसकर्स में द्रवेड मंदिर वासुकला सहली मिवान मंदब गोपुरम जटल नकासी मोर्तिय करूप में प्रवंक विसेस्ता है इस प्रकार अपना एंस्वर लिख सकते हैं आप इसको अगर आपके पास कोई और मैटर है या कोई और आईडिया है तो आप अलग से भी लिख सकते हैं कुष्चन 4 में देखिए लिखा है कुष्चन फोर में देखिए लिखा है फिर दोनों नेताओं के दिरिष्ट कोड में समानता विवनताओं पर प्रकास जा लेंगे छिए उसके बाद निस्कर्स लिखेंगे अब इसको हमने कैसे लिखा इसमें देखें इंट्रोडक्शन लिखा है तिलक और गांधी भारती सुतनता संग्राम के दो मातपुड नेतते जिन्होंने बिटिस ऑपने सिक्सासन से भारत के सुतनता दिलाने मातपुड योगदान दिये इनके दिश्टकोर में समानता होने के साथ इन तरीकों के मुख विचारधारों में भी विन्ताय थी मुख के भाग में देखेंगे तो समानता है समानता है क्या थी समानता हो में आपको तिलक और गाधी के जो समानता हैrist ने के बिटिस ऑपने असित मुख्त कराने तो ठीक है ऐसे पॉइंटों को आपको इसमें लिख देना है ठीक है विविन्यताओं में एक विविन्यता आप हेडिंग डालेंगे ठीक है दोनों के विचारधारों में जो विविन्यता थी उनको आपको लिख देना है ठीक है इसके बाद निसकर्स में लिखेंगे फिर बाल गंगाधर तिलक और मौतमा गाधी का बिटिस दोनुए नेताओं ने भारती लोगों को संगठित करने मातपुर भूम का निभाने के साथ अनता भारत को आ जाए दिलाने के में काफी योगदान दिया था तो इस प्रकार जो है आप लिख सकते हैं इसमें विविन नता है हमने पॉइंट वाइस लिख दिया है आप यहां से देख सकते हैं ठीक है तो इस प्रकार आज का जो चार कुष्टन का टार्गेट था वो पूरा हुगा इसके लाव हमारी NCRT के क्लासे चल रही है ठीक है यहां यह मार्ट फिलिग्राम चैनल आप इसके उसके कर सकते हैं यहां फिर इसकी पीडिएफ आपको मिल जाएगी मिल